नमस्कार बच्चों, आज हम जो है हमारे एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में Maxima Minima मोनोटोनिसिटी के लेक्चर नंबर थ्री के साथ आपके सामने। पिछले दो लेक्चर्स में हमने यहाँ पर कोशिश की थी कि Maxima Minima और मोनोटोनिसिटी जो है उसकी थ्योरी को या उसके कॉन्सेप्ट को हम विजुअलाइज कर पाएँ, समझ पाएँ कि आखिर है क्या। जी हाँ, और जैसा कि मैंने आपसे कहा भी था कि ये दोनों चैप्टर मोनोटोनिसिटी और Maxima Minima मैं हमेशा एक साथ ही पढ़ाता हूं, और वो एक साथ पढ़ाने का रीजन काफी हद तक थ्योरी में आपको समझ में आया होगा कि अलग अलग है ही नहीं कुछ भी। मुझे लोकल Maxima लोकल मिनिमा निकालना है, मैं एफ डैश की साइन स्कीम बनाऊंगा, देखूंगा कहां एफ डैश पॉजिटिव से नेगेटिव हो रहा है, जहां पॉजिटिव से नेगेटिव होगा वहां मैक्सिमा, जहां नेगेटिव से पॉजिटिव होगा वहां मिनिमा। ये सब चीजें हमें पता है। इसी तरह से हमने ये भी देखा कि जहां पॉजिटिव होगा एफ डैश वहां इंक्रीजिंग, जहां नेगेटिव होगा वहां डिक्रीजिंग, यानी ये अलग अलग नहीं है। और फिर आगे हमने बहुत सारी ऐसी चीजें समझने की कोशिश की कि यार आखिर जो है क्या क्या यहां हमारे दिमाग में गलतियां हो सकती हैं, क्या क्या हमारे दिमाग में गलतफहमियां हो सकती हैं, उन सब को हम यहां समझने की कोशिश करें, और हमने कोशिश करी भी सही। बच्चे मेरे, ये जो थ्योरी हमने देखी है दो क्लासेस में, ये छोटी छोटी चीज़ें बताने की कोशिश मैंने की है, लेकिन अभी भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम डिस्कस नहीं कर पाए हैं। तो वो जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे चैप्टर में वैसे वैसे आती जाएंगी और हम डिस्कस करते जाएंगे। कोशिश करेंगे इस चैप्टर को बहुत अच्छे से विजुअलाइज करने की, क्योंकि मैंने आपसे कहा है कि जहां तक बात है आईआईटी एडवांस की, तो उस केस में तो सबसे ज़बरदस्त टॉपिक माना जाता रहा है। यदि आप देखोगे कि जो किसी भी साल के पेपर का जो सबसे टफ क्वेश्चन है, उन क्वेश्चन उस क्वेश्चन को उठाओगे तो पिछले 20 साल के क्वेश्चन, पिछले 20 साल में आप पेपर का सबसे टफ क्वेश्चन पिक करोगे तो आपको 80% पॉसिबिलिटी है कि वो क्वेश्चन एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का मिलेगा। यानी पिछले 20 साल में यदि 20 टफ क्वेश्चन आए हैं सबसे टफ क्वेश्चन पेपर में, तो 16 जो है वो एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव से होंगे या उससे रिलेटेड होंगे। जी हाँ, ये आप सबको मैंने पहले भी बताया। तो ये बहुत जबरदस्त चैप्टर है और इस चैप्टर को यदि हम फील नहीं करेंगे तो इसमें कोई एल्गोरिथम नहीं है। ऐसा हो जाए तो ऐसा कर लेना, ऐसा हो जाए तो ऐसा कर लेना, ये सब जो है यहाँ पर बिल्कुल बेमानी है। क्योंकि यहाँ मैंने आपको समझाने की कोशिश भी की थी कि देखो हमें क्या लग रहा है, है क्या, हमें लगता क्या है और होता क्या है। और जब हम आएंगे कहाँ पर, हम आएंगे मीन वैल्यू थ्योरम पर इस वाले कॉन्सेप्ट में, तब तो देखेंगे माशाअल्लाह एडवांस के जो क्वेश्चन वहाँ पर आते रहे मीन वैल्यू थ्योरम को रिलेट करते हुए, हम हाँ मीन वैल्यू थ्योरम को यूज़ करते हुए बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चंस आते हैं और बहुत ही सोचने समझने और फील करने वाली चीज़ें।
बच्चे इसीलिए मैंने दो क्लास, देखिए टाइम सेवर कोर्स में दो क्लास थ्योरी लगातार अपने आप में बड़ी बात है, क्योंकि लगभग लगभग तीन घंटे की थ्योरी एक ही चैप्टर की, तीन घंटे की थ्योरी एक ही चैप्टर की, बताइए आधे घंटे में भी जा सकती थी, लेकिन फिर वही था कि मैं आपको कहता कि ऐसा कर लीजिएगा, ऐसा कर लीजिएगा, ऐसा होता है, याद कर लो, लेकिन कोशिश करी है कहीं ना कहीं आपको चीज़ें दिखाने की, और उम्मीद करता हूं कि आपने इसको एंजॉय भी किया होगा। और क्यों हमने इन दोनों चैप्टर को एक साथ किया है, क्यों सारी थ्योरी हमने एक साथ देखी है, इसका मजा आपको पहले क्वेश्चन में ही समझ में आएगा। जी हाँ, क्वेश्चन आपके सामने है। आज प्रैक्टिस सेशन के कुछ क्वेश्चंस मैं जो है बोर्ड पर लेके आया हूं वापस, क्योंकि हाँ यहाँ पे जो करना है क्वेश्चन में वो डिजिटल बोर्ड पर हाँ एक छोटे से स्क्रीन पर पॉसिबल नहीं है, या एक बड़ा फ्रेम चाहिए। क्यों? क्योंकि एक ही क्वेश्चन में हम बहुत सारा काम करने वाले हैं, उसका पूरा पोस्टमार्टम, उसकी पूरी चीर फाड़ करने वाले हैं, और देखेंगे कि देखिए हम क्या क्या कर, हाँ करने की सिचुएशन में आ गए हैं। एक कोई सा भी फंक्शन दे दिया जाए, अब हम उसके साथ क्या क्या कर सकते हैं, ये निश्चित है आप जबरदस्त तरीके से फील करने वाले हो। बच्चे मेरे क्वेश्चंस आपके सामने हैं, और क्वेश्चन ये है कि कुछ फंक्शंस मैंने लिख दिए हैं, और इन फंक्शन में आपको क्या करना है, क्या क्या निकालना है। वो कहता है इस फंक्शन में आप पहले तो हर फंक्शन की मोनोटोनिसिटी डिस्कस करो, यानी ये बताओ कि ये कहाँ इंक्रीजिंग है, कहाँ डिक्रीजिंग है, ठीक है। फिर उस वो कहता है कि भैया आप इस फंक्शन के लोकल एक्सट्रीमम पॉइंट्स यानी लोकल मैक्सिमा लोकल मिनिमा की भी जानकारी दो। फिर आप ग्लोबल मैक्सिमा ग्लोबल मिनिमा यानी पूरे डोमेन में जो मैक्सिमम वैल्यू है, जो पूरे डोमेन में मिनिमम वैल्यू है, उसकी भी जानकारी दें। फिर आप जो है यहां पर हमें यह भी बताएं कि भैया इसका ग्राफ क्या होगा, और हो सके तो ग्राफ वगैरह सब बन जाए तो आप हमें रेंज भी बता दें। हालांकि रेंज के लिए मैंने नहीं लिखा हुआ है, लेकिन रेंज बताई जा सकती है, और हम देखेंगे कि रेंज भी हम यहाँ पे कंक्लूड करेंगे। जब सब कुछ निकल सकता है तो फंक्शन की रेंज क्या चीज है। जी हाँ, इन्हीं क्वेश्चंस के साथ शुरू करते हैं। मैं आपसे बस इतना सा ही एक करबद्ध निवेदन है, रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़कर। जी हाँ, मेरे हाथ जोड़े में देखो आप, तो यहां पर ये कि आप जो है बच्चे, ये अपने आप से जितना भी आपने किया है, जितना भी आपने थ्योरी समझा है, उसके हिसाब से इनको अपने आप से करने की कोशिश करें। सही गलत कम ज़्यादा ये कभी भी मायने नहीं रखता है। मायने रखता है कि हमने किया या नहीं किया। बिना किए कभी कुछ भी नहीं हो सकता, ये आपको बहुत अच्छे से पता है और मैंने कितनी ही बार कहा। तो आपसे उम्मीद करते हैं कि आप करें। और यदि किसी को अभी भी थ्योरी वाली चीज जो है वो क्लियर नहीं है तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप चाहे हर लेक्चर को दो बार देखें, उन दो लेक्चर्स को।
लेकिन सब कुछ आपके जहन में, आपके दिलो दिमाग पर उतर जाना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जब मैंने इतनी मेहनत की है कि तीन घंटे थ्योरी में लगाए हैं, तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप उस हाँ उस पूरे कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लें। वो आपको दिखना, वो दिखने लगे, वो आपको ऐसा लगे कि यार हाँ ये अब क्लियर है भाई, अब कछु ना बचा है, और अब जो है हम इसके किसी भी क्वेश्चन के साथ कुश्ती तो लड़ ही सकते हैं, जीतना हारना ये सब मायने नहीं रखता है, बात नहीं बनती है तो कोई बात नहीं, आगे बनेगी। अभी नहीं बनती है कोई बात नहीं, आगे बनेगी, लेकिन बनेगी जरूर, लेकिन बनेगी तभी जब हम कोशिश करेंगे। उम्मीद करता हूं कि हाँ आप लोगों ने पहला वाला जो क्वेश्चन है वो अटेम्प्ट कर लिया है। एक फंक्शन मैंने दिया है, बाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, एक्स पावर फोर डिग्री का यानी फोर्थ डिग्री का पॉलिनोमियल है। अब उसको मैंने एक स्पेशल फॉर्म में लिख के दिया है कि x square into x minus two का होल स्क्वायर। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आपने इसकी सब कुछ की। अब मैं आपको समझाता हूं, एक क्वेश्चन मैं आपको पूरा का पूरा यहां बता रहा हूं और किस सीक्वेंस में ऐसे क्वेश्चंस के साथ डील करना चाहिए वो समझा रहा हूं। आपने अपने से कर ही लिया है, अब दोबारा से मेरे समझाने के बाद में आप ये एनालाइज करेंगे कि आपने क्या नहीं किया, आपको क्या और करना था और आपने कितना बिल्कुल सही किया है, कहां आपने इन चीजों को नहीं सोचा है। इन सारी चीजों की मैं कोशिश करूंगा। पहला वाला क्वेश्चन सबसे आसान है, तो सबसे पहले उसी पर काम करते हैं, उस पर हम सारी सारी चीजें समझ लेते हैं। बच्चे जब इस तरह के क्वेश्चन पर काम करो तो सबसे पहली चीज जो है वो ये है कि जो भी फंक्शन आपको दिया है, जो कि यहां पर x square into x minus two का होल स्क्वायर दिया है, उसका डोमेन छाप लें, लिख लें कि x की किन वैल्यूज के लिए फंक्शन जो है वो डिफाइन है। यदि किसी फंक्शन का डोमेन हमें दिया गया है, जैसे यहां मैंने आखिरी तीन क्वेश्चंस में आपको दिया भी है, तो यदि किसी फंक्शन का डोमेन दिया गया है तो वेल एंड गुड, नहीं दिया है तो हमें देख लेना है कि डोमेन क्या है। जैसे मुझे यहां पर दिखता है कि हर पॉलिनोमियल की डोमेन आर होती है और ये तो एक फोर्थ डिग्री का पॉलिनोमियल ही ना है, हाँ जी, तो इसका मतलब क्लियर है इसके डोमेन आर है। अब इस पर क्या करना है, ऐसा करने के बाद सबसे पहले आप इस फंक्शन को डिफरेंशिएट कर लें, देख लें कि पहले तो ये कि ये एनालाइज कर लें कि क्या फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है। जी हाँ, हर पॉलिनोमियल अपने पूरे डोमेन में कॉन्टिन्यूअस होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो इसका मतलब कॉन्टिन्यूअस भी है तो डिफरेंशिएट मार देते हैं। तो जैसे ही कॉन्टिन्यूअस कंफर्म किया, हमने इसको डिफरेंशिएट किया एफ डैश एक्स। डिफरेंशिएशन आपको बहुत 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 अच्छे से आता है। ये हो जाएगा, पहले एक्स स्क्वायर को डिफरेंशिएट किया two x into x minus two का होल स्क्वायर, फिर मेरे बच्चे एक्स स्क्वायर को ऐसे कैसे रखा, इसको डिफरेंशिएट किया तो two x square into x minus two, ये आप सबको बहुत अच्छे से पता है, आपने निकाल भी लिया होगा। डिफरेंशिएशन करने के बाद मुझे दिखता है कि यहाँ पर two x into x minus two तो कॉमन दिख रहा है। एक और चीज यहां से समझ में आती है कि यार देखो, ये जो भी पॉलिनोमियल है इसके रिपीटेड रूट हैं। रिपीटेड रूट का मतलब यहां फोर्थ डिग्री की इक्वेशन है, चार रूट्स होने चाहिए। मुझे दिख रहा है चार फैक्टर्स मुझे नजर आ रहे हैं, दो फैक्टर सेम है x square x into x, दो फैक्टर और सेम है x minus two into x minus two. तो इसका मतलब चार रूट्स, हाँ रूट्स जो आने चाहिए उसके करस्पॉन्डिंग चार फैक्टर्स मुझे दिख रहे हैं, उनमें दो दो फैक्टर के पेयर बने हुए हैं, यानी फैक्टर्स एक्चुअली रिपीट हो रहे हैं। रूट क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। तो हमने देखा कि यहां पे x इक्वल्स टू जीरो दो बार मिल रहा है, x इक्वल्स टू टू दो बार मिल रहा है, तो कुल मिला के चार रूट्स हैं, चारों रियल हैं, लेकिन दो आपस में इक्वल हैं, दो आपस में इक्वल हैं, ऐसी सिचुएशन है। लेकिन मैंने देखा कि जब रिपीटेड रूट हैं एफ एक्स में तो वही रूट एफ डैश एक्स के भी आ गए। देखो आप आगे नहीं आ गए, x इक्वल्स टू जीरो पर एफ दो बार जीरो हो रहा है एक तरह से, तो एफ डैश एक बार जीरो होगा। x इक्वल्स टू टू पर एफ भी दो बार जीरो हो रहा है, तो यहां एफ डैश फिर एक बार जीरो होगा। इसका मतलब क्लियर क्लियर है, एफ के रिपीटेड रूट में एक खासियत होती है कि वही रूट एफ डैश का भी होता है, तो यहां हमें वो चीज दिख भी रही है। आगे मीन वैल्यू थ्योरम में ये यहाँ चीज हम समझेंगे भी सही, वहां भी हमें पता चलेगा, लेकिन अभी हमें दिख रहा है इसलिए मैंने यहां डिस्कस कर दिया। बच्चे क्या बचता है यहां पर, x माइनस टू, क्या बचता है यहां पर, x। इसका मतलब फाइनली जो मेरा f डैश है वो मेरे हाथ में क्या आ रहा है वो आप समझ सकते हैं, four x into x minus one into x minus two. देखो ये टू एक्स माइनस टू बचेगा, टू कॉमन ले लिया, ये आ गया। अब जरा देखें तो इसका साइन स्कीम बना लेते हैं। एफ डैश की साइन स्कीम बनाने की सिचुएशन में है, मेथड ऑफ इंटरवल हमें बहुत अच्छे से आता है। हम देखते हैं कि भैया तीन क्रिटिकल पॉइंट हैं, एक जीरो है, एक वन है और एक टू है। तीनों पर पावर वन है, तीनों पे साइन बदलेगा तो साइन बदल देते हैं और बिल्कुल यूजुअल मेथड से ही चलेगा क्योंकि सब में एक्स का कोफिशिएंट भी पॉजिटिव है। ये हमारी साइन स्कीम है एफ डैश की। ये साइन स्कीम कह रही है कि भैया यहां पॉजिटिव है एफ डैश, यहां नेगेटिव है, यहां एफ डैश पॉजिटिव है, यहां एफ डैश नेगेटिव है। Is that clear? यहां तक की सारी बातें आपको मैं उम्मीद करता हूं कि बिल्कुल अच्छे से क्लियर होंगी। इसके बाद हम बात करें बच्चे कि यहां पर एफ इंक्रीजिंग कहां है। जैसे एफ डैश की साइन स्कीम बनाई, मैं क्या क्या निकालने की सिचुएशन में हूं, मैं ये कंक्लूड करने की सिचुएशन में हूं कि कहां एफ इंक्रीजिंग है, कहां एफ डिक्रीजिंग है। मैं और क्या कंक्लूड करने की कंडीशन में हूं कि भैया कहां पर लोकल मैक्सिमा है और कहां पर लोकल मिनिमा है। ये सारी चीजें अभी हम यहां से बहुत आसानी से डिसाइड करने की सिचुएशन में है, तो डिसाइड कर लेते हैं। एफ इंक्रीजिंग बताइए, जहां जहां एफ डैश पॉजिटिव है वो इंटरवल हमें दिख रहा है जीरो से वन और टू से लेके इन्फिनिटी। इसका मतलब f is increasing for all x belongs to zero to one, union two to infinity. मैंने जीरो वन टू पर क्लोज इंटरवल नहीं लगाया, ये आपको समझा चुका हूं। मुझे वह आप पता है मेरे बच्चे कि जीरो के पहले डिक्रीजिंग है, जीरो के बाद में इंक्रीजिंग है, यानी जीरो पर मोनोटॉनिक नहीं है। ऑब्वियस सी बात है, जीरो पर मोनोटॉनिक नहीं है, जीरो के पहले जो वैल्यू है वो जीरो से कम है, लेकिन अब यदि हम देखें कम है या ज़्यादा, डिक्रीजिंग है ना, तो जीरो पे जो वैल्यू है वो जीरो माइनस वाली वैल्यू से ज़्यादा होगी, लेकिन फिर आगे इंक्रीजिंग है तो जीरो प्लस वाली वैल्यू जीरो वाली वैल्यू से ज़्यादा होगी। इसका मतलब यहाँ असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर फॉलो नहीं हो रहा है। इसका मतलब क्लियर है कि यहाँ पर मोनोटॉनिक नहीं है। ऐसे ही वन और टू पर भी दिख रहा है। अब मेरे बच्चे ये तो मैंने देख लिया कि f कहाँ इंक्रीजिंग है। What about where f is decreasing? आपको दिख रहा है डिक्रीजिंग यानी f डैश नेगेटिव, और f डैश कहाँ नेगेटिव है हमें समझ में आता है x की सारी वैल्यूज जो कि कहाँ से कहाँ तक है, माइनस इन्फिनिटी से लेके जीरो और यूनियन वन से लेके टू। ये हमने इस फंक्शन की मोनोटोनिसिटी जो है वो डिस्कस कर ली है बहुत अच्छे से। Is that clear? Yes. अब मोनोटोनिक हो हमें पता चल गया है कि कहां है कहां नहीं है। ये फंक्शन यदि कोई कहे कि अपने डोमेन में मोनोटोनिक है क्या, ना, मोनोटोनिक नहीं है। This is not a monotonic function, non monotonic function है, क्योंकि कुछ हिस्से में इंक्रीजिंग है, कुछ हिस्से में डिक्रीजिंग है। अब मेरे बच्चे यदि मैं आपसे पूछूं कि what about the local maxima and local minima, local maxima at x equals to local minima at x equals to, बता सकते हैं आप? बिल्कुल बता सकते हैं जी। आप सबको पता है कि मैक्सिमा का मतलब इंक्रीज करते करते डिक्रीज हो जाना, एक टॉप लेगा वो अपना, होगा ना ऐसा, तो इसका मतलब इंक्रीज करते हुए डिक्रीज होना, इंक्रीज करते हुए डिक्रीज होना यानी एफ डैश पॉजिटिव से नेगेटिव हो जाना। और मिनिमा में हमें पता है कि होता क्या है, ऐसे चलता है, एक, एक मिनिमम वैल्यू लेके ऐसे टर्न करता है। इसका मतलब क्लियर है, पहले वो डिक्रीज कर रहा है और फिर उसके बाद वो इंक्रीज करेगा। इसका एफ डैश पहले नेगेटिव होगा, बाद में पॉजिटिव होगा। तो इसका मतलब जहां भी एफ डैश ने अपना साइन बदला है पॉजिटिव से नेगेटिव, वहां मैक्सिमा है। जहां भी एफ डैश ने अपना साइन बदला है नेगेटिव से पॉजिटिव, वहां मिनिमा है। तो पॉजिटिव से नेगेटिव मुझे दिख रहा है एक तो वन पर है और एक टू पर है ना, सिर्फ वन पर है, है या नहीं है? जी हाँ, पॉजिटिव से नेगेटिव सिर्फ कहां पर है, वन पर है। और जीरो और टू पर क्या नजर आ रहा है, नेगेटिव से पॉजिटिव हो रहा है। ध्यान रखिएगा, इंक्रीजिंग एक्स की तरफ चलेंगे, यानी लेफ्ट से राइट जो नंबर लाइन का एक्चुअल फैशन है वहां पर चलेंगे। तो वहां मुझे दिख रहा है लेफ्ट से राइट आते वक्त जीरो पे नेगेटिव से पॉजिटिव हो रहा है, जीरो पे मिनिमा, वन पे पॉजिटिव से नेगेटिव हो रहा है मैक्सिमा, और फिर वहां टू पर नेगेटिव से पॉजिटिव हो रहा है मिनिमा। यानी मुझे मैक्सिमा दिखता है खाली एट एक्स इक्वल्स टू वन, मिनिमा दिखता है जीरो एज वेल एज टू।
लोकल maxima लोकल मिनिमा पता चल गए। साथ ही साथ मुझे क्या पता चल गया, कहाँ इंक्रीजिंग है कहाँ डिक्रीजिंग है। Local maximum local minimum value भी पता कर सकते हैं आप बहुत आसानी से। बताइए यहाँ पे यदि मैं लोकल मैक्स, हाँ, मैक्सिमम वैल्यू निकालूं यानी F1 की वैल्यू निकालूं तो लोकल मैक्सिमम मुझे क्या दिख रहा है, F1 की वैल्यू, F1 की वैल्यू मुझे दिख रही है मेरे बच्चे। लोकल मैक्सिमम लोकल मिनिमम के लिए हमें पता है कि अब F1 की वैल्यू देखो, फंक्शन में x को 1 रखा तो ये भी 1 ये भी 1, तो मुझे F1 is equals to 1 दिख रहा है। 0 और 2 पर मुझे जो लोकल मिनिमम वैल्यू दिख रही है F0 और F2, ये दोनों ही वैल्यू मुझे किसके इक्वल दिख रही हैं, F0 और F2 दोनों ही 0 के इक्वल दिख, 0 पे भी 0 2 पे भी 0, तो दोनों लोकल मिनिमम वैल्यू 0 है, लोकल मैक्सिमम वैल्यू 1 है, और कहां है ये भी हमें दिख रहा है। इसके साथ अब बात आती है मेरे बच्चे की हमने मोनोटोनिसिटी डिस्कस कर ली, हमने local maxima local minima discuss कर लिया, local maximum local minimum values भी निकाल ली। अब बारी है किसकी, ग्लोबल मैक्सिमा और ग्लोबल मिनिमा। कैसे डिसाइड करते थे ग्लोबल maxima ग्लोबल मिनिमा? मैंने आपको क्या बताया कि कॉन्टिन्यूअस फंक्शन के केस में ग्लोबल मैक्सिमा किसी ना किसी लोकल मैक्सिमा पे आएगा और ग्लोबल मिनिमा किसी ना किसी लोकल मिनिमा पे आएगा। अब लोकल मैक्सिमा कहां कहां हो सकता है यह भी आपको समझाया था कि जहां स्मूथ टर्निंग पॉइंट हो एफ डैश जीरो हो, जहां शार्प टर्निंग पॉइंट हो एफ डैश डिफाइन ना हो। और साथ में याद कीजिए थ्योरी के वक्त यह भी बताया था कि डोमेन का जो एंड पॉइंट है ना, ये वाला या ये वाला, जहां से डोमेन शुरू हो रही है जहां खत्म हो रही है, वहां पर भी तो लोकल मैक्सिमा या लोकल मिनिमा होता है, होता है नहीं होता है। जैसे मैंने डोमेन दिया आपको वन से लेके फाइव, तो मेरे बच्चे वन के लेफ्ट में तो डिफाइन ही नहीं है फंक्शन। तो इसका मतलब क्लियर है कि यदि हमारा फंक्शन एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है तो वहां भाई कांस्टेंट फंक्शन भी नहीं है, तो या तो वन से नीचे चला होगा या वन से ऊपर चला होगा। हाँ जी बिल्कुल सही है। अब यदि वन से ऊपर चला है तो दिख रहा है कि वन के बाद वैल्यू बढ़ रही है, इसका मतलब वन पर लोकल मिनिमा है। और यदि वन से नीचे चला है, डिप मार रहा है, तो फिर वन की वैल्यू मैक्सिमम है, तो वो लोकल मैक्सिमा है। तो एंड पॉइंट्स जो डोमेन के होते हैं वहां पर यदि वैल्यू डिफाइन है तो ऑब्वियस सी बात है वो भी लोकल मैक्सिमा या लोकल मिनिमा होगा। और यदि हम इसको एक अलग तरह से देखें तो ऐसा भी कह सकते हैं कि भैया जहां जहां टर्निंग पॉइंट है, चाहे वो स्मूथ है एफ डैश जीरो है, चाहे वो शार्प टर्निंग पॉइंट है एफ डैश डिफाइन नहीं है, एक तो उन पॉइंट्स पे लोकल maxima Minima की पॉसिबिलिटी है और एक डोमेन के एंड पॉइंट पर है। यही तो लोकल maxima लोकल मिनिमा जो शार्प टर्निंग पॉइंट, सॉरी जो टर्निंग पॉइंट्स हैं, उन टर्निंग पॉइंट्स में हम देख चुके हैं कि तीनों के तीनों टर्निंग पॉइंट स्मूथ हैं, तीनों जगह फंक्शन डिफरेंशिएबल दिख रहा है, तो स्मूथ टर्निंग पॉइंट पर वैल्यू हम निकाल चुके हैं। अब बारी आती है डोमेन के एंड पॉइंट्स पर वैल्यू निकालना। अब डोमेन क्या है बच्चे? डोमेन तो आर है, इसका मतलब क्या है, माइनस इंफिनिटी से प्लस इंफिनिटी है, तो एंड पॉइंट क्या हो गए, माइनस इंफिनिटी और प्लस इंफिनिटी हो गए, नहीं हो गए जी।
End point minus infinity plus infinity. तो मुझे क्या आप बता सकते हो कि जब x की वैल्यू इंफिनिटी अप्रोच कर रही है देन f किसको अप्रोच कर रहा है? बहुत ही आसानी से बताया जा सकता है। आपको पता है x यदि इंफिनिटी को अप्रोच करेगा तो ये भी इंफिनिटी, ये भी इंफिनिटी। F किसको अप्रोच करेगा? 100% इंफिनिटी को अप्रोच करेगा, कोई डाउट ही नहीं है। जब x मेरे बच्चे माइनस इंफिनिटी को अप्रोच करेगा तो पावर टू है दोनों जगह, x माइनस इंफिनिटी पर भी y की वैल्यू इंफिनिटी को ही अप्रोच करेगा। इसका मतलब क्लियर है, x चाहे आप प्लस इंफिनिटी लो चाहे माइनस इंफिनिटी लो, f जो है वो इंफिनिटी को अप्रोच कर रहा है। इसका मतलब डोमेन के एंड पॉइंट पर वैल्यू इनफाइनाइट है, डिफाइन नहीं है। क्या स्केच बताने की स्थिति में है? क्या रेंज बताने की स्थिति में है? जी हाँ, रेंज बताई जा सकती है। रेंज का मतलब मैंने आपको समझाया था कि कॉन्टिन्यूअस फंक्शन के केस में ग्लोबल मिनिमम रेंज की स्टार्टिंग पॉइंट होगी और ग्लोबल मैक्सिमम रेंज का आखिरी पॉइंट। मैंने आपसे कहा भी था कि ग्लोबल मिनिमम को हम स्मॉल एम लिख रहे हैं, ग्लोबल मैक्सिमम को हम कैपिटल एम लिखेंगे। आपसे कहा था कि फंक्शन कंटिन्यूअस है तो रेंज हमेशा स्मॉल एम से कैपिटल एम होगी, ग्लोबल मिनिमम से ग्लोबल मैक्सिमम। तो मुझे यहां पे ग्लोबल मिनिमम वैल्यू क्या दिख रही है? ग्लोबल मिनिमम होगा कहां भैया? या तो डोमेन के एंड पॉइंट पर या टर्निंग पॉइंट्स पर। तो डोमेन के एंड पॉइंट पर तो मुझे दिख रहा है कि इंफिनिटी वैल्यू मिल रहा है, और यहां पे टर्निंग पॉइंट्स पे क्या क्या वैल्यू मिल रही है? जीरो और वन। इसका मतलब इनमें सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है? जीरो। तो इसका मतलब ग्लोबल मिनिमा क्या हो गया? जीरो। रेंज कहां से शुरू होगी? जीरो से। ग्लोबल मैक्सिमा मेरे बच्चे इन सब में सबसे बड़ी वैल्यू ये रही, डिफाइन नहीं है, इंफिनिटी है, बहुत बड़ी वैल्यू है। इसका मतलब क्लियर है ग्लोबल मैक्सिमम डिफाइन नहीं है, लेकिन रेंज की बात करें तो वो हमें जीरो से लेकर इंफिनिटी जाती हुई दिखती है। इसका मतलब यहां से मैं बहुत आसानी से रेंज निकालने की सिचुएशन में हूं, जीरो से लेके इंफिनिटी, क्लोज जीरो से ओपन इंफिनिटी ये है। Is that clear? Yes, hundred percent clear. तो बच्चे मेरे अब आप सोचो, मैंने डोमेन निकाल लिया, मैंने रेंज निकाल ली, मैंने कहाँ इंक्रीजिंग है कहाँ डिक्रीजिंग है ये निकाल लिया, मैंने local maximum points local minimum points यानी टर्निंग पॉइंट्स निकाल लिए, उन टर्निंग पॉइंट्स पे मैंने फंक्शन की वैल्यू निकाल ली। इसका मतलब क्लियर है, अब मैं स्केच बनाने की सिचुएशन में हूं, है कि नहीं? हाँ जी है, तो बना देते हैं यार। इसमें हमें पता है बच्चे मेरे कि यहां पे y वैल्यू यानी y एक्सिस पे जो कवरेज होगा वो जीरो से लेके इंफिनिटी होगा, बिल्कुल होगा। अब मुझे दिख रहा है माइनस इंफिनिटी x की value y plus infinity, minus infinity x की वैल्यू के बाद यदि प्लस इंफिनिटी x की वैल्यू तो भी y इंफिनिटी, यानी हमारा ग्राफ जो है वो यहां से तो शुरू होगा और यहां पे खत्म होगा। X माइनस इन्फिनिटी पे y plus infinity, x plus infinity पे y प्लस इन्फिनिटी, यहां से शुरू होकर वहां खत्म होगा। कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, कहीं कोई जंप नहीं, कहीं कोई डिसकंटिन्यूटी नहीं, कहीं कोई ब्रेकेज नहीं, क्लियर, बिल्कुल स्मूथ चलना है। और सभी जगह डिफरेंशिएबल है, इसका मतलब टर्निंग पॉइंट भी शार्प नहीं है, स्मूथ टर्निंग पॉइंट है। तो मेरे बच्चे मुझे दिख रहा है जीरो और टू इन दोनों जगह वो अपनी मिनिमम वैल्यू ले रहा है, और वो मिनिमम वैल्यू क्या है, जीरो। इसका मतलब जीरो और टू पर जो स्मूथ टर्निंग पॉइंट है वहां पे फंक्शन जीरो वैल्यू लेगा, यानी वो टर्निंग पॉइंट एक्स एक्सिस पर है। और इसी तरह से वन पर जो मैक्सिमा है, लोकल मैक्सिमा है, वहां पर फंक्शन वैल्यू ले रहा है वन, यानी वन वाले टर्निंग पॉइंट पे फंक्शन की जो हाइट होगी वो वन होगी। तो बना देते हैं, कुछ ऐसा बनेगा स्केच। देखो आप यहां जीरो पे स्मूथ टर्निंग पॉइंट आएगा, बहुत आराम से जीरो पे घूमेगा ऐसे, ठीक। यहां उसने अपना पहला लोकल मिनिमम वैल्यू लिया, फिर वो वन पर अपनी लोकल मैक्सिमम लेके वापस घूम गया, और इस तरह से उसने फिर टू पर वापस अपना लोकल मिनिमम लिया और फिर वो चलकर इन्फिनिटी पहुंच गया। तीन टर्निंग पॉइंट, तीनों स्मूथ, जिसमें से दो मिनिमा जहां पे वैल्यू जीरो, एक मैक्सिमा जहां पे वैल्यू वन। तो अब दिख रहा है, और हमारी मोनोटोनिसिटी भी हाँ बिल्कुल एज सच फॉलो हो रही है। वो यही कहती है कि भैया माइनस इन्फिनिटी से लेके जीरो डिक्रीज करना है, जीरो से वन इंक्रीज करना है, वन से टू डिक्रीज करना है, और फिर टू से इन्फिनिटी इंक्रीज करना है। तो ये पॉइंट मेरे बच्चे जीरो है, ये पॉइंट वन है, और ये पॉइंट जो है वो टू है, और यहाँ पे जो पीक वैल्यू उसने ली है लोकल मैक्सिमा पर वो वैल्यू वन है। ये स्केच है, ये आ गया कर्व आ गया। अब इस कर्व के बहुत फायदे हैं, इस कर्व के बहुत फायदे हैं। बहुत फायदे कैसे हैं इस कर्व के कि देखिए बहुत सारे क्वेश्चन यहां, यदि ये आपको पता है तो बहुत सारे क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं। ये अकेला क्वेश्चन नहीं है, ये देखिए यहां खेल खत्म नहीं हुआ है। मैंने क्यों यहां पर ग्रीन बोर्ड सेलेक्ट किया, डिजिटल बोर्ड पर मैंने ये प्रैक्टिस सेशन नहीं शुरू किया, उसका रीजन है, अभी आपको समझ में आएगा। तो इतना सारा काम करना था, स्केच बनाना था, छोटा सा बोर्ड है बेचारा, उसकी जान लेंगे क्या, जान तो नहीं ले सकते उसके, ठीक है ना। अब इसके बाद इतना ही नहीं, मैं कुछ और चीजें आपको बताने वाला हूं, तो वो सब चीजें वहां पे बताना संभव नहीं था, इस पूरे एक लेंथ वाले बोर्ड पर ही यह संभव था। जैसे मैं आपसे कहूं नंबर ऑफ सॉल्यूशंस, आप बताएं ऑफ इक्वेशंस, एक छोटा सा एग्जाम्पल, पहला पार्ट कि आप हमें ऐसी इक्वेशन के नंबर ऑफ सॉल्यूशन बताएं, जबकि इन इक्वेशन में क्या दे रहा हूं। देखिए मैं इस फर्स्ट वाले में ही कुछ और क्वेश्चन ले रहा हूं, तो इसमें ए पार्ट क्वेश्चन नंबर ए ले लेता हूं मैं, ठीक है। और ये क्वेश्चन है मेरे बच्चे, x square into x minus two का whole square equals to वन बाय ट्वेंटी ट्वेंटी, इस इक्वेशन के number of solution. B x square into x minus two का whole square equals to one. C x square into x minus two का whole square equals to twenty twenty. इसी तरह से एक और मैं देता हूं कि x square into x minus two का होल स्क्वायर इक्वल्स टू, मान लीजिए मैंने कहा मेरे बच्चे एल एन एक्स। ये सारी चीज़ें इस तरह के क्वेश्चन जो है वो आपको दिए जा सकते हैं। ऐसे ही मान लीजिए मैंने एक और क्वेश्चन दे दिया, बहुत मज़ेदार है सारी चीज़ें, अभी आपको समझ में आएगा। ई एक और दिया कि x square into x minus two का whole square equals to signum x. देखो आप, ठीक इसी तरह से अब आपको समझ में आएगा कि यार ये सारी चीज़ें जो है ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ पे बनाए जा सकते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं, एक की बात नहीं है, यहाँ पे कई क्वेश्चन आप बना सकते हो। जैसे मैंने मान लो ऐसे दे दिया, एक और दे दिया कि x square into x minus two का whole square equals to minus of e power x, ऐसा क्वेश्चन दे दिया। पचासों क्वेश्चन यहां पर बना के रखे जा सकते हैं। अब यहां पर हम ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर करने की सिचुएशन में है, समझिएगा मेरे बच्चे। यदि मैं आपको देखो ये वही एफ एक्स है जिसका पूरा का पूरा चीरफाड़ हमने कर लिया, जिसका पूरा तिया पांचा हमने कर, कर लिया है। हम उसकी मोनोटोनिक नेचर, हम उसके लोकल मैक्सिमा लोकल मिनिमा, हम उसके ग्लोबल मैक्सिमा ग्लोबल मिनिमा, कहाँ इंक्रीजिंग कहाँ डिक्रीजिंग, हम उसके ग्राफ को भी बना चुके हैं, सारी चीज़ें हम कर चुके हैं। तो जब किसी फंक्शन के लिए इतना सब कुछ किया जा सकता है तो इस तरह के क्वेश्चंस जो आपने बहुत पहले, मतलब क्या कहते हैं, बहुत ही तरह के क्वेश्चन पहले भी फेस किए हैं और आगे भी आपको ये मिलते रहेंगे, इन क्वेश्चंस को बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। आप सोचो मेरे बच्चे, ये जो मैंने क्वेश्चन यहां लिखा है ए वाला कि इस इक्वेशन के नंबर ऑफ सॉल्यूशन बताओ, बाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन और उसमें भी गंदा वाला कांस्टेंट है या नहीं, गंदा वाला constant one upon twenty twenty, cross multiply भी कर दो तो भैया x power four x cube इन सब के कोफिशिएंट कितने गंदे कितने बड़े बड़े होंगे। क्या फैक्टराइज करना आसान है? ना, नहीं है। हमें तो क्यूबिक में ही जान निकल जाती है। Zero one plus minus one zero plus zero plus minus one plus minus two लेके हम क्यूबिक को आगे प्रोसीड करते हैं, वो इतना आसान नहीं होता है। कभी यदि zero plus minus one और प्लस माइनस टू की जगह कोई और रूट आ जाए, हिलता नहीं हमसे क्वेश्चन। क्यूबिक ये तो बाई क्वाड्रेटिक है गंदे कोफिशिएंट्स के साथ, तो क्या ये पॉसिबल है कि इस इक्वेशन को आसानी से सॉल्व करें? नहीं। लेकिन आप देखो जब आप इस लेफ्ट साइड वाले फंक्शन का ग्राफ बना चुके हो, ये क्वेश्चन झंड है, एक झटके में आपको इसका नहीं इन सब का आंसर मिलेगा।
देखो आप कैसे मेरे बच्चे, ये लेफ्ट साइड का स्केच मैं बना चुका हूं, राइट साइड का स्केच मैं बना देता हूं। राइट साइड क्या है, एक कांस्टेंट है, कौन सा, वन अपॉन ट्वेंटी ट्वेंटी। तो भैया y is equal to one upon twenty twenty एक लाइन ही तो होगी, हॉरिजॉन्टल लाइन, पेल दो उसको, ये रही y equals to one upon twenty twenty. हमें इस इक्वेशन का सोल्यूशन निकालना है, इसका एल एच एस आर एच एस कहां कहां बराबर हो रहे हैं यही तो निकालना है ना। तो एल एच एस का ग्राफ बना दिया, आर एच एस का ग्राफ बना दिया, जहां बराबर होंगे वहां इंटरसेक्ट करेंगे, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ही तो निकालना है। निकाल दिया पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। कितने पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ गए भैया, चार आ गए। ओहो, इसका मतलब चार सोल्यूशन है। अब आप कहोगे सर बाई क्वाड्रेटिक दी चार तो होने थे भैया, चारों रियल होंगे, ये कैसे पता चला? यहां इसने आपसे सोल्यूशन नहीं पूछे, नंबर ऑफ सॉल्यूशन, सॉल्यूशन निकलेंगे ही नहीं इतनी आसानी से, बट नंबर ऑफ सॉल्यूशन एक झटके में निकल जाएंगे। होगा नहीं होगा? फटाफट से बाकी के बताओ आंसर क्या आएंगे, आपको बाकी दिख रहा है क्या है बताओ। तो ये जो किया आपने, अगले वाले क्या है भाई, अगले का आंसर समझ में आ गया होगा, बहुत आसान आसान से क्वेश्चन है। क्या है ये कहता है x square into x minus two का होल स्क्वायर जो है वो वन के इक्वल हो। मेरे बच्चे y equals to right side वाला, लेफ्ट साइड वाला ग्राफ तो हमारे पास है, राइट साइड वाला ग्राफ हॉरिजॉन्टल लाइन है, कौन सी लाइन है, y equals to one. Y equals to one line कितने पॉइंट पे कट करती हुई नजर आ रही है, तीन पॉइंट पर। कितने सोल्यूशन आ गए, तीन। देखिए बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं, सब क्वेश्चन को आप बहुत आसानी से आंसर कर सकते हैं यदि आपने ग्राफ स्केच कर लिया। और ग्राफ स्केच करना ये सारा डाटा निकालते ही बहुत आसान हो जाता है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन इसमें 2020 कि this is equal to 2020, अभी भी हॉरिजॉन्टल लाइन है, 2020 लाइन तो कहीं ना कहीं बहुत ऊपर होगी, होगी नहीं होगी, y is equal to 2020 कितने पॉइंट पे कट करेगी, दो पॉइंट पे कट करेगी। कितने नंबर ऑफ सोल्यूशन आ गए, दो आ गए जी बच्चे। कितना आसान हो गया। जबकि आप सोचो इस बाई क्वाड्रेटिक को खोल के सॉल्व करना क्वाइट इंपॉसिबल, ऑलमोस्ट इंपॉसिबल, कम से कम लिमिटेड टाइम में तो नहीं कर सकते हैं। क्लियर है ना? अगला बताइए, इस बार तो और मजेदार है। और मजेदार क्या है, ये अलग तरह का है, ये अलग तरह के फंक्शन, कांस्टेंट वैल्यू नहीं है, बाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं बनेगी इस बार, एल एन एक्स आ गया है राइट साइड। क्या करें, लेफ्ट साइड का स्केच हमने बनाया हुआ है, राइट साइड का स्केच बनाओ। बनाते हैं राइट साइड का स्केच, क्या आता है बताइए। राइट साइड का sketch y equals to L N x. तो यहां पर अब हमें क्या करना होगा, देखिए कुछ नहीं, एल एन एक्स का स्केच बना लेते हैं, बनाते हैं। देखो क्या होगा, एल एन एक्स का स्केच आपको पता है, यहां से शुरू होगा और x1 पर y की वैल्यू जीरो होती है। लॉग x का स्केच तो आप सबको पता है, कुछ ऐसे चलेगा।
This is L N x. आप देखिए इस एल एन एक्स के और हमारे एफ एक्स के कितने इंटरसेक्शन पॉइंट हमें नजर आ रहे हैं, दिख रहे हैं? दो इंटरसेक्शन पॉइंट है। कितने नंबर ऑफ सॉल्यूशन हो गए मेरे बेटे? यहां पर मेरे बच्चे दो सॉल्यूशन आ गए, आ गए नहीं आ गए? तो देखो आप यहां पर, तो इसका मतलब ऐसी ऐसी इक्वेशंस के सॉल्यूशन अब हम निकालने की स्थिति में आ गए। इसका मतलब क्लियर है कि यदि हम ऐसा कोई भी फंक्शन दे दिया जाए, उसका स्केच बना लें, तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस करने की स्थिति में आ जाएंगे तुरंत। जी हाँ, और ये क्वेश्चन नॉर्मली नहीं होंगे, और ना तो ये नॉर्मली होंगे, और ऑब्वियस सी बात है नॉर्मली नहीं होंगे तो मैक्सिमम बच्चों से नहीं होंगे। यानी ये क्वेश्चन वो जो हम बात करते हैं बार बार सब और हम वाला डिफरेंस, वो क्रिएट करने वाले क्वेश्चंस होंगे, और आसानी से हम उस डिफरेंस को बहुत आसानी से यहाँ क्रिएट कर सकते हैं।